हलो दोस्तों मैं हूँ रवीग और आज के विडिओ में हम 4 पॉइंट्स पे बात करने वाला है कैसे काम करता है वो मैं आपको practically दिखाऊंगा और compressor के अंदर जो दो line जाती है उसमें से input line कौन सी होती हो और output line कौन सी होती है वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ और चोथा बात करने वाला है दोस्तों कि अगर हम कार्का heater चालू करता है तो उस टाइम पे compressor है वो काम करता है या तो नहीं करता है दोस्तों तो चलो जल्दी से इस video को हम start करते है और सबसे पहले बात करते है कार्क में जो AC होता है उसमें refrigerant कौन सा यूज होता है दोस्तों त उसकी वज़ा से क्या होता था कि हमारा जो atmosphere का ozone layer है उसको नुकसान होता था इसलिए उसको बंद कर दिया गया है और आज की date में सभी गाड़ी में जो AC में refrigerant यूज किया जाता है वो R134A नाम का refrigerant यूज किया जाता है क्योंकि उसमें chlorofluorocarbon है उसका content बिलकूल नहीं होत होता है और दूसरा यह जो है R134A refrigerant है उसका boiling point जो है वो minus 26.3 degree centigrade है मतलब कि यह जो refrigerant है वो minus 26.3 degree Celsius पे evaporate होना चालो हो जाता है दोस्तों अब दूसरे point की बात करते है कि AC के कौन कौन से component होते है और वो कैसे काम करते है वो हम यहाँ पे एक simple diagram से समझते है तो दोस्तों सबस को चलने के लिए power की जरुवत पड़ती है लेकिन वो battery से power नहीं लेता है वो engine से power लेता है engine के बदच से वो belt और pulley से connect होता है और जैसे engine rotate होता है उसी वज़े से वो compressor है वो भी rotate होता है इसलिए दोस्तों आपना देखा होगा कि जब भी आप गाड़ी का AC चालू करते हो तो compress करके उसको pressurize करके जो भी compressor से refrigerant बहार आता है उसमें high temperature, high pressure और gaseous form में वो होता है दोस्तों अब वहाँ से compressor से जो refrigerant बहार आया है वो जाता है condenser के अंदर गाड़ी के अंदर जो condenser है वो radiator से आगे की side में लगा हुआ होता है bonnet के सब से आगे लगा हुआ होता है अब condenser क दोस्तों काम होता है कि वो refrigerant को condens करता है मतलब कि उसको liquid foam में लाता है condenser के अंदर छोटी छोटी pipe होती है वहाँ से जब refrigerant पास होता है तो compressor से बाहर निकलने वाला refrigerant होता है हो high temperature, high pressure और liquid foam में होता है दोस्तों अब condenser से निकलने वाला जो refrigerant है वो जाता है dryer में दोस्तों अब dryer दो काम करता है सबसे पहले तो refrigerant के अंदर जो moisture होता है तो उसको absorb कर लेता है क्योंकि अगर आगे जो moisture वाला refrigerant जाएगा तो वो pipeline को rusting कर सकता है या तो उसको blockage कर सकता है इसलिए जो dryer है वो refrigerant के अंदर से moisture content होता है उसको remove कर लेता है और दूसरा ये काम करता है कि जब भी ज्यादा refrigerant की जरूरत नहीं होती है तब वो dryer जो है वो refrigerant को store करता है मतलब कि एक तरस से low pressure और liquid pump में होता है दोस्तों उसके बाद में जो refrigerant है वो जाता है e-vaporator के अंदर e-vaporator है वो गाड़ी के अंदर की साइड में cabin के पीछे लगा होता है जो गाड़ी का जो dashboard होता है उसके अंदर e-vaporator दिया जाता है और e-vaporator के आगे blower fan लगे होता है अब जब भी यह जो ठंडा refrigerant है वो e-vaporator के अंदर आता है तो वो cabin के अंदर की जो गर्मी है उसको absorb कर लेता है और refrigerant है वो gaseous form में आ जाता है और जो cabin है वो ठंडी हो जाती है दोस्तों फिर वहाँ से जो evaporator से जो refrigerant बाहर निकटला है वो low temperature low pressure और gaseous form में होता है वही refrigerant है वो फिर से चला जाता है compressor के अंदर और फिर वहाँ फिर से वो compress होता है इस तरह से पूरी cycle है वो दोस्तों चलती रहती है अब मैं होता क्या है कि जब भी हम engine को rotate करते है चालू करते है तो उस time पर सिर्फ belt और pulley हो रोटेट होती है लेकिन compressor हो चालू नहीं होता है अभी मैं आपको गाड़ी को start करके फिर दिखाता हूँ अभी देखो यह गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है दोस्तों तो यहाँ पर देख सकते हो बेल्ट और पूली जो रोटेट हो रहे है लेकिन compressor अभी रोटेट नहीं हो रहा है यहाँ पर यह वाला जो पार्ट देख रहे हो वह इसका electromagnetic clutch है जब भी हम AC की switch on करेगे उसी time पर electromagnetic clutch है वो एंगेज हो जाएगा और compressor है वो रोटेट होना चालू हो जाएगा वो मैं आपको practically करके दिखाता हूँ अभी यहाँ पर देख सकते हो AC की switch दी गई है यह switch को मैंने अभी ओन कर दिया तो यहाँ पर आप देख सकते हो अभी यह जो electromagnetic clutch है वो एंगेज हो चुका है और compressor है वो रोटेट होना चालू हो चुका है दोस्तों और एक बात दोस्तों आपना देखी होगी कि जब भी AC गाड़ी का चालू होता है उस time पर कभी compressor है वो cut off होता है मतलब कि चालू बंद होता रहता है तो उसमें क्या होता है कि अगर automatic AC है आपने 25 degree का temperature set करके रखा है तो अगर cabin के अंदर 25 degree का temperature जब भी मिल जाता है तो उस time पर ECU क्या करता है यह electromagnetic clutch है उसको disengage कर देता है उस वज़े से क्या होता है कि compressor है वो rotate होना बंद हो जाता है और जैसे cabin के अंदर गर्मी बढ़ने लगती है ECU फिर से electromagnetic clutch है उसको engage कर देता है और compressor है वो अपना काम करना चालू कर देता है दोस्तों और दूसरी चीज यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों दो pipeline यहाँ पर निकल रही है एक input है और एक output है तो कौनसी input है वो आपको देखना है तो दोनों जो line है उसको आप एक बार touch करके देखिए जो line ठंडी होगी वो input line होगी क्योंकि अंदर आने वाला जो refrigerant होता है वो low temperature low pressure पे होता है इसलिए वो pipeline है वो ठंडी होती है यहाँ पे यह वाली जो pipeline है वो ठंडी pipeline है और यह वाली जो pipeline है वो थोड़ी गर्म pipeline है क्योंकि compressor से जो refrigerant compress होके आता है वो high temperature high pressure पे होता है इसलिए यह वाली जो line है वो गर्म line है दोस्तों अब यहाँ से जो compressor से refrigerant बहार आ अंदर क्या होता है कि जो रेफ्रिजरंट है वो लिक्वीड फॉर्म में आ जाता है और उसके बाद में वो high pressure, high temperature फो लिक्वीड फॉर्म वाला तो मेरा जवाब है कि कार का heater चालू करने पर compressor है वो काम नहीं करता है दोस्तों तो अब आप सोच रहे होगे कि जब भी हम heater चालू करता है तब cabin के अंदर गर्म हवा कहां से आती है अगर आपका सोचना यह है कि engine की जो गर्मी होती है उसको blower फैंसे अंदर बेजा जाता है त तो यह गलत बात है दोस्तों अगर आप ए सोच रहे हो कि refrigerant है उसको गर्म करके फिर उसकी गर्मी को अंदर cabin के अंदर भेजा जाता है तो वो भी गलत बात है दोस्तों तो एक car का heater है वो काम केसे करता है उसके बार में अगर आप जानना चाहते हो दोस्तों तो उसका मैंने अलग से एक वीडियो के बना के रख्या हुआ है उसकी लिंक आपको यहां डिस्क्रिप्शन में बिल जाएगी यह वीडियो देखने के बाद में वो वीडियो पी देख लेना दोस्तो मैं होप करता हूँ मेरा यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिए एलमेट पे निए सीट बेट पे निए ट्राफिक रूल्स का पालन कीजिए और सुरक्सित रहिए मिलते कोई अच्छे से नए वीडियो में तिर देन बाइ बाइ टेकर लव यू थैंक यू वरी मुच